Hello and welcome to the Global Affairs Today. दोस्तों, PM Modi ने यूपीआई को France में चला ही दिया है और इस पर मैंने अलग से भी वीडियो बनाई थी, लेकिन एक मेजर न्यूज निकल कर ये आ रही है कि PM Modi ने United Nation Security Council UNSC से India की permanent seat का भी इशू रेस किया है। और याद रखिए, PM Modi ने ना France को जाने से पहले ही ये क्वेश्चन को रेस किया था एक फ्रेंच के एक पब्लिकेशन के साथ जिसका नाम है Les Echos. बहुत ही जानी मानी पब्लिकेशन है, France में बहुत ही पॉपुलर है, लोग इसे फॉलो भी करते हैं। PM Modi ने कहा है कि India की पूरी दुनिया में ना सबसे ज्यादा आबादी वाला देश है India, और the United Nation Security Council ये क्लेम करती है कि ये दुनिया की वेलफेयर के लिए बात करती है, काम करती है, जबकि वो दुनिया के सबसे ज्यादा आबादी वाले देश और दुनिया की सबसे बड़ी democracy को ही इग्नोर कर रही है, उनमें शामिल नहीं कर रही है। ये जो बात है ना PM Modi ने कही है, ये अपने आप में बहुत ही बड़ी बात है, बहुत ही मेजर स्टेटमेंट है और कहीं ना कहीं इंटरनेशनल मीडिया भी इसे जो है हाईलाइट कर देगा। और आप ही सोचिए, पूरी दुनिया में 788 के आसपास की पॉपुलेशन है एज पर 2021 डेटा, और India के पास 140 करोड़ के आसपास की पॉपुलेशन है। तो आप ही सोचिए, ऐसे देश को यूनाइटेड नेशन Security Council की permanent seat नहीं देने से कितनी प्रॉब्लम हो सकती है world peace के लिए फ्यूचर में। और इससे सवाल ये भी खड़ा होता है कि क्या UNSC आज भी रेलेवेंट है, क्योंकि दुनिया के सबसे आबादी वाले देश का ही इनमें ना परमानेंट रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा, तो क्या इसका कोई रेलेवेंस है? और इसके चलते UNSC की क्रेडिबिलिटी पर भी सवाल उठता है, बहुत ही क्वेश्चंस यहाँ खड़े होते हैं। क्योंकि देखिए, world war to first सितंबर 1939 से लेकर सेकेंड सितंबर 1945 तक चली थी, ओके, जिसके बाद ठीक अगले महीने में the United Nation Security Council UNSC को एस्टैब्लिश किया गया था 24 अक्टूबर 1945 को, ठीक अगले महीने में, ताकि दुनिया वर्ल्ड वार थ्री को कभी नहीं देखे। एक तरह का ना प्लेटफॉर्म बना दिया था कंट्रीज, अगर कोई भी कंट्री परेशान होगी दूसरे कंट्री से तो इस UNSC के प्लेटफॉर्म पर आकर वो अपनी परेशानी, वो अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगी। और उस वक्त हमारा देश ब्रिटिशर्स के कंट्रोल में था, बेसिकली ब्रिटिश India था। बाद में 15 अगस्त 1947 को हमारा India जो है इंडिपेंडेंस हुआ, इंडिपेंडेंस मिला हम लोग को। इतना लेट होने के बावजूद अगेन एज एन इंडियंस आज हमारी economy fastest growing in the world है, हमारी ज्योग्राफी लोकेशन बहुत ही अच्छी है, बड़ी democracy है, बेस्ट इकोनॉमी है, पॉलिटिकल स्टेबल कंट्री है, और India का climate change, terrorism, cyber security, space security जैसे चीज़ों में ना बहुत ही बड़ा रोल है। ऐसे देश को UNSC की permanent seat ना देना कहीं ना कहीं गलत है। ऐसा ही आगे चलता रहा ना UNSC सही तरह से कोऑपरेट नहीं कर पाएगा और India, Russia और यूएसए के रिलेशंस दोनों को एंजॉय करता है। कल को हो सकता है, पॉसिबिलिटीज है यहाँ पर अगर China वर्सेस यूएसए या यूएसए वर्सेस रशिया होता है तो पॉसिबिलिटी से वर्ल्ड वार थ्री तक बात आ जाए। उस वक्त India UNSC का परमानेंट मेंबर होने के नाते world peace के लिए बहुत ही अच्छा रोल निभा सकता है। India मीडिएटर की तरह काम भी कर सकता है यहाँ पर। और permanent seat से भी हमें रोकने वाला रीजन सिर्फ China ही है। China भी UNSC का परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है, क्योंकि UNSC की परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव में यूएसए, रशिया, UK, France ये जो कंट्री है ना, India के फेवर में वोट करे थे। लेकिन China हमारे लिए बहुत ही बड़ा बैरियर बन गया है। China India की नहीं जमती, क्योंकि इसका बड़ा रीज़न है China का expansion वाली सोच। China के अतराफ कंट्रीज China जो है वहाँ बॉर्डर्स कब्जाता रहता है। तो ये जो विचारधारा है ना China की, ये बहुत गलत है। इससे India जो है कहीं ना कहीं China से नहीं जमा पाता है। और India को China के साथ डील करना आता भी है और UNSC का परमानेंट मेंबर बनने के लिए सबकी सहमति होना ज़रूरी है, तो तभी हम ज्वाइन कर पाएंगे। और एक ने भी ना कह दिया तो हम ज्वाइन नहीं कर सकेंगे। और वो China बार बार कई सालों से कर रहा है, तो India को अब बतलाना होगा अपने पॉलिटिक्स स्किल्स, ताकि China जो है हमारे फेवर में वोट डाल सके UNSC की permanent seat को लेकर। और सवाल ये नहीं है कि India को UNSC की permanent seat मिलेगी या नहीं मिलेगी, सवाल ये है कि क्या India को UNSC की permanent seat कब मिलेगी, ये सवाल है। हमें permanent seat एक ना एक दिन मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ क्वेश्चन ये है कि कब मिलेगी। साथ ही PM Modi ने Africa यूनियन को जी ट्वेंटी में शामिल करने की बातचीत की है। इस पर भी मैंने एक अलग से वीडियो बनाई थी, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर ये भी बोला तो वीडियो लंबा हो जाएगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखी तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना ऐसे ही इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए। तो thank you so much and God bless you.